हरपुर बुधहट पुलिस वास्टिक्री गंज पुलिस की संग्त टीम द्वारा पुलिस कारवाई में गोली लगने से एक शात लोडेरा घायल हुआ जिसके संबन में स्स्पी डॉक्टर विपिन ताडा ने बताया कि 29 शून को दिवरिया गाउं के पास संतकबीर नगर बॉर्डर थाना हरपुर बुधहट के थाना प्रभारी वस्तिक्री गंज थाना प्रभारी चीम के साथ रातरी भ्रमर्सील थे कि एक मोटर साइकल सवार व पास के थानों को सूशित करते हुए उसका पीछा किया गया जिसमें आत्मरक्षार्थ पुलिस बल की जबावी कारवाई में वाव्यक्ति गोली लगने से घायलो गया जिसको जिलास बताल में भट्ति कराए गया जिसका इलाज चल रहा है जिसकी इस्थिती सामाने है उन्ह पार थाना महुली चनपद शंतकभी नगर के रूप में हुई है जिसके पास एक देसी तमंचा, एक खोखा कार्टूस, एक मिस कार्टूस, एक जिन्दा कार्टूस, सफेद धातू का आठ जुड़ा पायल, सफेद धातू का एक लॉकेट, सफेद धातू के दो सिक्के, पिली धातु का एक ताबीज, पिली धातु की एक अंगुटी, पिली धातु की कान की दो जोड़ी बाली, पिली धातु का कान का एक जुरे टप्स, पिली धातु की एक ओम का एक लॉकेट, पिली धातु की एक नाक की दो कील, पिली धातु की एक नतिया, तीन लूट का मुव वाइल एक चोरी की मोटर साइकल बरामत किया गया SSP ने बताए कि मुद्भेड में शामिल पुलिस ट्रीम को 25,000 रुपे का पुरिश कर दिया जाता है मुद्भेड में सामिल पुलिस ट्रीम में शामिल हरपुर बुधर ठाना प्रभारी इनितिन रगुना असिर्वास्तो और सिक्रीगंज ठाना प्रभारी दीपक कुमार शेंग सामिल रहे इस संबन में गुरगपूर नियूस से बात करते हुए एससपी डॉक्टर विपिंत ताड़ा ने कहा ठाना हरपूर बुधर्ट और सीक्रीगंज ठाने की पुलिस ने रात्री में चेकिंग के दोरान एक अब्युक्त को रोखने का प्रयास किया जिस पर की अपरादी ने पुलिस पर फायर किया इसमें जवाबी कारेवाई में अपरादी को गोली लगी है जो अपरादी पकड़ा गया है वो संत कबीर नगर का रहने वाला है और इस अपरादी के उपर करीब 10 मुकद में है और संत कबीर नगर का इस्टिशीटर है ये इस अपरादी से पूछ ताच में जानकारी हुई कि इसने दो दिन पहले रात्री में एक घर में घुश कर ठाना हरपुर बुधट में एक लूट की गटना को कारित किया था जो लूटावा माल है वो भी उससे बरामद हुआ है जो मोटर साइकल है और तमंचा है पुलिस ने कबजे में लिया है फिलाल अब्युत को अस्पताल बेजा गया है इलाज के लिए और मुकदमा दर्ज कर उसे आगे कारिवाई करते जेल बेज़े जाएगा